एलो वीवर्स असलाम लेकुम कैसे हैं आप सब इंसलब बहुत अच्छी होंगे अपने अच्छे चे कामा में बेजी होंगे माइसल जिया मनसुरी एंडियर वचिंग जिया मनसुरी किचिन दोस्तों आज में लेकर आई हूं आप सभी के लिए दो ऐसी रेसीपी जो बहुत ही ही यूदि पहुत ही डिफरेंट है टेस्ट मासाला से बहुत अच्छा है बच्छो को बहुत ज़्यादा पसंद आता है तो इस पैसे पूरा देख लेना उसके बाद में ट्राए करना और करना कैसी बनी आपकी यह उमीद करते हूं बहुत अच्छी बनेगी कि यहाँ पर एक पैन लिया है इसमें डाल भी दूद्ध में हलके हलके बॉयल आने लगे हैं इसको खर देते हैं हम स्टल अब यहाँ चीनी तक्रिबर इसमें four टेवल्स्पूון चीनी है और एक कतुछी पाउडर ऑऔर इसमें टक्रिवन four टेवल्स्पून ही मिल्क पाउडर आब में चीनी और मिल्कझ पाउडर लियए हैं है हम आम्में क्या करنا है यहां डाला है मैंने कौको पॉडर को पाॉडर हमें थोड़े सा कम लेने है तो यहां पर मैंने तकर दिवन 2.5 टेबल स्पून यहां पर लिए है मैंने कौको पाॉडर ठीक है उससे थोड़े सा कम लिना क्योंकि फिर बहुत ज़ाधा हार्ड it आता है ये शिर्फ थो इतना थोड़ा कम रखना है हु मैं नहीं सब्सक्रफन को छं Pas कुछ उनकडक से और श्रैयन्स में आपर ढई लाजी में सब्सक्राइब करें से अग dime पर तो यहां पर तो ऑन चेक नहीं तो स्षरिख और भी टाल देंगे बढ़ा देंगे तो यहां पर मैंने क्या किया है थोड़ा सा मिल्काूडर बढ़ा दिया है और सभाद है मेपनी कोको पाउडा कök दिर अभी यहां बन तयार है और इस सिर्फ को बनाने के लिए हमें हाडली फाइप मिनिट लगे होंगे और यह सारा प्रोसेस आपको हाई फ्लेम पर करना है ठीक है तो चलिए नेक्स प्रोसेस क्यों चलते हैं अब यहां पर हमने एक प्लेट ली है प्लेट में रखा है एक प्रेड सिंपल प्लेट में प्लेट करें जाए को इसको आपको बिल्साओ को बिल्साओ यहां इहां इसकी महां लेना है अब इसको बिल्साइब तो यह दोड़ा जा रहा है कि मैं गिर जाओं इसके उपर ओंदे मुग गिर किया कोई बात नीए अब यहां पर हमने दूसरा ब्रेट रखती है तो इसी दरीके से हम यहां पर चार ब्रेट रखेंगे और यहे पर रखेंगे अपना लास्ट फ्रेड ये लास्ट है और ये चार मंजिल हमारा केक बन गर केत्यार मैं बहुत जादा अच्छा लक्ताए तो हमें ही बहुत ज्छा पसंद आता है, भी टराई करीं आपको इह बहुत पसंदाईगा, बच्चों की तों बात ही कुछ और है, बच्चों की पसंदाना ही हो गया, तो यह मैंने इजिस कट नहीं कि अगर आप चाहें तो यहां पर एजिस कट कर सकते हैं ठीक इसे थोड़ा सा और सॉफ्ट होता है बट एजिस के साथ भी काफी अच्छा लगता है तो मैंने इसकी एजिस कट नहीं की है और आज एजिस ब्रेट को लेकर ऐसे ही यहां पर लगा दिया मैंने देखाँ कृतनी सिंपल सी रसीपी है और हमश्चा के तो बहुत है मैं बने ठाइगी के हुए आप तो मैंने इनको पत्ता पत्ला परीकि इक कन फाइन चॉप कर लिया है अब हम इसके ऊपर इसको तेंगे पूरे बेट के ऊपर और यह गानिशींग का काम करेगा बहुत एक खुबसुरत दिख रही यह तो इसको एक घंटे के लिए हम फृरिज में रख देंगे सेट होने के लिए एक घंटे के बाद फिर हम इसको निकालेंगे बाहर फिर देखेंगे आगे क्या करना है तो यह देखिए इस तरीके से आपको कट कर लेना और बहुत समल कर उसके अदर करने क्यूंकि हमने इसको जादा टाइम नहीं करना कि अच्छा हमने सको निकाल लिया और यह देखिया हमारा और मनजल एक बना है और वाई लियर अच्छा से अम्हारा यह शिर्फ है ना वरे में लगा दिया दिखें कितना हुपसुरा दिख रहा है अमीद करती हूं आप सभी को मेरा आज का यह डिजर्ट यह केक बहुत ही पसंद आया होगा पसंद आया हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कर लें पहली बार चैनल पर हैं तो सब्सक् बाई बाई ठीकिया अला हाफिज